let's do question number first of exercise 4e that is integers question number first is divide हमें divide करना है first part is 85 by minus 17 तो first part लिख लेते हैं हमें divide करना है 85 को by minus 17 तो आप चाहें तो इसको 85 divided by minus 17 लिखें या और या हम क्या लिख सकते है 85 को divide कर देंगे minus 17 से लेकिन अब आप कहेंगे denominator में minus है और denominator में minus नहीं होता है तो उसके लिए क्या करते हैं हम minus 1 से multiply कर और divide कर देते हैं देखिए अगर मैं उपर नीचे minus 1 लिख देती हूं तो उसका कोई effect नहीं होगा क्यों क्यों क्योंकि ये cancel हो जाएंगे फिर यही आजाएगी time लेकिन ये minus 1 किसले लिखा है जिससे कि ये minus का sign उपर चला जाए numerator में चला जाए तो कैसे जाएगा अब देखिए 85 ये plus का है ये minus का है तो plus into minus is minus तो ये क्या लिख सकते है minus का 85 लिख सकते है इसी तरीके से minus 17 into minus 1 minus minus plus 17 वन्जा 17 तो देखिए अब नीचे की जगा उपर आ रहा है तो हम बड़ी classes में ये चीज करते नहीं है डिरेक्टली इसको उपर ले लेते हैं तो आप exam में ये चीज माइनस 1 से उपर नीचे multiply डिवाइड करके आईएगा अगर denominator में सिफ माइनस 17 होता है तो 17 वन्जा 17, 17 5 तो answer कितना आ गया माइनस का 5, माइनस कहां से आ है ये वाला, माइनस 5 is the answer let's do second part now, second part is minus 72 by 18 minus 72 by 18, तो इसको क्या लिख सकते हैं, minus 72 by 18 ऐसे भी लिख सकते हैं मड़ी classes में हमेशा divide को ऐसे ही लिखा जाता है, ध्यान रखिएगा अब 18 के table में 72 आता है कि नहीं आता है, yes, 18 4 is 72 तो 18 वन्जा 18, 18 4 तो ये कितना आ गया answer, minus 4 is the answer let's do third part now, third part is minus 80 by 16 तो minus 80 by 16, तो मैंने इसको लिख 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 लिया, minus 80 by 16 तो 16 वन जा 16, 16 5 जा 80, तो minus का 5 is the answer let's do fourth part now, fourth part is minus 121 by 11 fourth part is minus 121 by 11, तो हमने minus 121 divide किया 11 से तो देखिए 11 से अगर divide करेंगे 121 को, तो 11 वन्जा 11, 1 बचा 2 में से वन गया और 1 ये वाला उतार लिया, तो फिर again 11 वन्जा 11, तो that means 11 into 11 is 121 तो ये आगया 11, तो answer आगया minus का 11, minus का कहां से ये वाला minus 1 से उपर नीचे multiply divide तभी करते हैं, जब denominator में minus होते हैं numerator में नहीं, let's do next part, next part is, fifth part is 108 by minus 12 अब देखिए 108 by minus 12 कह रहा है, तो इसका मतला हम इसको ऐसे लिखेंगे तो denominator में क्या आगया हमारा minus की figure आगई, तो हम क्या करतेंगे, इसको minus 1 से उपर नीचे multiply करतेंगे, तो ये कितना आगया, minus का 108, बिना सोचे समझे, 1 के साथ multiply कर रहे हैं, उस value के साथ minus लगा देना है, और जिसके साथ already है, तो minus minus plus कर देना है, तो वो 12 हो जाएगा, अब देखिए 12, 9 is a 108 होता है, तो answer कितना आगया, minus 9 is the answer, let's do sixth part now, sixth part is minus 161 by 23, minus 161 by 23, तो हमने लिखा minus का 161 by 23, तो 23 के table में देखेंगे, 3, 7, 0, 21 होता है, देखिए, मैं आपको तरीका बताते हूँ, 3 का table बढ़ेंगे, और यहाँ पर 1 आ रहा है, तो 7's a करेंगे, 3, 7's a 21 होता है, once digit, तो इसलिए 7 से करके देखेंगे, 3, 7, 3's a 21, 7, 2's a 14, 15, 16, तो 23, 7's a हो गया, तो 23, 7's a, तो answer आगया, minus 7, let's do next part, next part is, minus 76 by minus 19, minus 76 by minus 19, अब इसमें एक चीज बहुत important है, तो देखिए, दोनों जगें minus आ रहा है, उपर भी और नीचे भी, तो हम क्या करते हैं, इसको cancel कर देते हैं, क्योंकि minus minus से कट गया, अब यह positive value हो गए, अब 19, 1's a 19, 19, 4's is 36, तो answer कितना आगया, 4 is the answer, let's do 8th part now, 8th part is, minus 147 by minus 21, minus 147 by minus 21, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, minus 147 upon minus 21 लिखा, अब मैंने आपको बताया था, उपर नीचे minus हो तो cancel हो जाता है, अब 21, देखिए, लास्ट में, unit is it 7 है, अगर मैं 7 से multiply करते हूं, तो 7, 1's a 7, 7, 2's a 14, तो that means 21, 7's a 147, तो answer कितना आगया, plus का 7, let's do 9th part, 9th part is, minus का 639 by minus 71, minus का 639 by minus 71, तो चलिए करते हैं, minus का 639 को divide किया minus 71 से, तो minus minus तो cancel हो गया, अब 71 है, इसकी unit digit 9 है, तो 9 से करके देखते हैं कितना आता है, 9 was a 9, 9, 7 is a 63, तो ये तो 9 जा रहा है, सीदा सीदा, तो that means 9 is the answer, क्योंकि minus already कर गये थे, let's do 10th part now, 10th part is, minus का 15625 by minus का 125, 10th part is, minus का 15625 by minus का 125 से divide करेंगे, तो ये कितना आ गया है, minus 15625 divided by minus 125, अब देखे, बड़ी values हो गई है, सबसे पहले minus minus cancel होकर गए, कर दिये, क्योंकि numerator और denominator में दोनों जगे minus था, आप देखे, इन दोनों की unit digit 5 है, तो that means 5 से cancel हो सकता है, तो हम 5 से, एक ही नंबर से उपर नीचे हमेशा काटिएगा, अलग-अलग नंबर से मत काटिएगा, राइट, तो आप 5 से, 125 को काटा, चाहे तो आप अलग से divide करके देखिए, 125 को 5 से गया, तो 5, 2s are 10, 2 बच्चा, 5 उतारा, 5, 5s are 25, राइट, तो ये काट के आगया हमारा, 25, अब उपर वाली डिजिट 5 से काटेंगे तो क्या आएगा, 156, 25 को हमने 5 से काटा, 5, 3s are 15, 0, 6 उतारा, 5, 1s are 5, 1, 2 उतार लिया, 5, 2s are 10, 2 अचा, 5 उतार लिया, 5, 5s are 25, राइट, तो ये काट के आगया, 5 से, 3, 1, 2, 5, ध्यान दीजिगा, मैंने दोनों नमबर एक से, एक ही नमबर से कटेंगे, उपर का अलग नमबर और नीचे का अलग नमबर से नहीं कट सकता, दोनों नमबर एक ही नमबर से कट किये जाएंगे, अब देखिए, ये हमें पता है, 5, 5s are 25, अब 3, 1, 2, 5 को अगें 5 से, डिवा 5s are 25, तो हमारा ये कट गया, 6, 2, 5, अगें 5 ए यूनिट डिजिट तो कट जाएगा, 5, 1s are 5, अब 6, 2, 5 को डिवाइड करते हैं, 5 से, तो ये क्या आगे, 5, 1s are 5, 1 बचा, 2 उतारा, 5, 2s are 10, 2 बचा, 5 उतारा, 5, 5s are 25, तो ये आगे, 125, तो आंसर कितना आ गया, हमारा, 125 is the answer, let's do next part, next part is, 2067 by minus 1, 2067 by minus 1, तो देखिए, 2067 को minus 1 से डिवाइड करेंगे, तो मैंने आपको पता है था, जब भी denominator में minus की value होती है, तो हम minus 1 से उपर नीचे multiply कर लेते हैं, तो अब ये क्या जाएगा, अब देखिए, plus, minus, minus का, 2067, और नीचे के आगया, minus, minus, plus, और 1, 1 is a 1, लिखना चाहें, लिखें, ना लिखना चाहें, ना लिखें, क्योंकि 1 ही आ रहा है, अब 1 से किसी भी number को डिवाइड करेंगे, तो answer वही number आ जाएगा, तो minus का 2067 is the answer, let's do next part, next part is, 1765 by minus का 1765, 12th part is, 1765 by minus का 1765, देखिए, इसको कैसे लिखेंगे, 1765 को डिवाइड किया, minus का 1765 से, तो नीचे denominator में minus है, तो minus 1 से उपर, और minus 1 से ही नीचे multiply कर दिया, तो यह कितना आ गया, देखिए, plus, minus, minus, minus का 1765, और नीचे देखेंगे, तो minus, minus, plus, plus का 1765 हो गया, अब देखिए, यह दोनों same values है कट गई, तो 1 बज गया, तो minus का 1 is the answer, let's do 13th part, 13th part is, 0 by minus 278, 0 by minus का 278, देखिए, 0 को कभी भी किसी भी नंबर से, minus का हो, plus का हो, divide करेंगे, answer will always be 0, let's do last part now, last part is, 3000 by minus 100, 3000 by minus 100 से divide किया, तो यह आया, 3000 minus 100, अब denominator में minus हैं, तो minus 1 से उपर नीचे multiply कर लिया, right, तो अब यह क्या आया, plus, minus, minus का 3000, minus का 3000, अपोन, minus, minus, plus, plus का 100 बज़ा is 100, अब नीचे दो zeros हैं, दो zero कट जाएंगी, तो कितना आ गया, minus 30 is the answer, जाएंगे, टाएंगे, तो हािएंगे, गया,ilde कितना आ तो कितना एंप मुर्णा बदी धो, कितना दो राएंगे about the